नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सबसे पहले मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएँ। और अब शुरू करते हैं आज के रोजगार समाचार। सुबह के इस वीडियो में ऐसी खबरें होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थी जीवन के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी खबरें हैं। सबसे पहली खबर है, मार्च तक पचास हजार पुलिसकर्मियों की भर्ती। लिखा हुआ है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि भर्ती प्रक्रिया में जो भी व्यक्ति धांधली करेगा उसके खिलाफ राष्ट्रीय सुरक्षा कानून रासुका के तहत कार्रवाई होगी, सारी संपत्ति जब्त की जाएगी। और योगी ने कहा कि मार्च तक पचास हजार और पुलिसकर्मियों की भर्ती की जाएगी और इसमें पचास बीस फीसदी सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित होंगी। नीचे यहाँ पर एक चीज़ और लिखी हुई है कि उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया अंतिम चरण में है, यानी कि मुख्यमंत्री ने स्पष्ट कर दिया है कि ये भर्ती कैंसिल नहीं होने वाली है और 15 फरवरी तक नियुक्ति पत्र सभी विद्यार्थियों को मिल जाएंगे। इसके बाद में अगली खबर है संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा की। इस बार काफ़ी बदलाव कर दिया गया है। बीएड की प्रवेश परीक्षा में अर्हता को लेकर के अब इंटरमीडिएट कर दी गई है और बीएड हो गया है चार साल का। इस बार जो ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जाम होगा वो कराएगा रुहेलखंड विश्वविद्यालय और इसके जो आवेदन है ये लिखा हुआ है यहाँ पर फरवरी में, ये, ये लिखा हुआ है यहाँ पर कि फरवरी में शुरू होंगे आवेदन। विश्वविद्यालय ने आवेदन प्रक्रिया की तैयारी शुरू कर दी है। बुधवार को कुलपति ने बैठक बुलाई है जिसमें बीएड एंट्रेंस को लेकर चर्चा होगी। आवेदन कब से शुरू होंगे उसका निर्णय लिया जाएगा। हालांकि आवेदन फरवरी में लेने की तैयारी है, यानी कि अगले महीने से आपके बीएड के आवेदन लेना शुरू हो जाए हो जाए जाएगा। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो है अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती के पुनर्मूल्यांकन के परिणाम के लिए धरना शुरू। इसमें लिखा हुआ है प्रदेश के प्राथमिक विद्यालयों में अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षकों की भर्ती के लिए अगस्त में घोषित परिणाम के बाद परीक्षार्थियों की ओर से लगातार उत्तर पुस्तिकाओं के पुनर्मूल्यांकन की मांग की जा रही है। सोमवार को भी बड़ी संख्या में अड़सठ हजार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में शामिल परीक्षार्थियों ने सचिव परीक्षा नियामक का घेराव करके पुनर्मूल्यांकन का परिणाम तत्काल जारी करने की मांग की। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग सब्सक्राइब कर लें और जिन मित्रों ने पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा वो लोग इस वीडियो को लाइक कर दें। तो लगातार आश्वासन दिया गया लेकिन इसका परिणाम अभी तक नहीं आया है। इसी के लिए विद्यार्थी एक विशाल धरना देने जा रहे हैं। इसके बाद में एक और सूचना है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की। यहाँ पर लिखा हुआ है कि परीक्षा रद्द कराने को आंदोलन जारी। विद्यार्थी लगातार इलाहाबाद में यानी प्रयागराज में आंदोलन कर रहे हैं। विद्यार्थियों का कहना है कि उत्तर कुंजी वायरल हो गई थी और इस भर्ती को रद्द किया जाए। इसमें लिखा हुआ है कि परिषदीय स्कूलों की उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की उत्तर कुंजी वायरल होने का मुद्दा बनाकर अभ्यर्थी परीक्षा रद्द करने की मांग कर रहे हैं। आठवें दिन परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय पर शिक्षक भर्ती न्याय मोर्चा के सुनील मौर्य की अगुवाई में आंदोलन चला। उनका कहना है कि साक्ष्य से स्पष्ट है कि परीक्षा से पहले उत्तर कुंजी वायरल हो गई। इसे डीएम के माध्यम से मुख्यमंत्री तक भेजा गया है, लेकिन परीक्षा निरस्त कराने में आनाकानी की जा रही है और 17 जनवरी को विशाल धरना दिया जाएगा, विद्यार्थियों ने ऐसा कहा है। और इसके बाद विद्यार्थी कोर्ट भी जाने की तैयारी कर रहे हैं और अधिकारियों ने हालाँकि स्पष्ट कर दिया है कि पेपर कैंसिल नहीं होगा और पेपर आउट नहीं हुआ था। इसके बाद में एक और सूचना जिसके बारे में मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की पीजीटी यानी प्रवक्ता 2016 की 1 और 2 फरवरी को लिखित परीक्षा होगी और हर अभ्यर्थी अपने साथ में एक आईडी जरूर लेकर के आए और केवल और केवल काला बाल पॉइंट पेन ये ले, दो चीज़ें लेकर के एग्जाम देने जाना है। और इसकी लिंक भी जारी कर दी गई है, एडमिट कार्ड वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद में अब बात करते हैं रिजर्वेशन की। एक सौ चौबीसवां संविधान संशोधन सामान्य वर्ग के गरीब वर्गों के लिए जो आरक्षण दिया गया है दस प्रतिशत गुजरात में शुरू कर दिया गया है। गुजरात पहला राज्य हो गया है सामान्य वर्ग को आरक्षण देने के मामले में और अब योगी सरकार भी इसकी तैयारी शुरू कर रही है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि योगी सरकार ने केंद्र की ओर से सामान्य वर्ग को आर्थिक आधार पर 10 प्रतिशत आरक्षण कानून पर अमल की तैयारी शुरू कर दी है। सरकार अभी अध्ययन कर रही है कि नई व्यवस्था सामान्य शासकीय आदेश से लागू किया जा सकता है या इसके लिए विधायी मंजूरी लेने की जरूरत होगी। नीचे लिखा है, केंद्र सरकार ने लोकसभा चुनाव से पहले सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से पिछड़े अभ्यर्थियों को सरकारी नौकरियों व शिक्षण संस्थानों में दस फीसदी आरक्षण देने का रास्ता खोला है। गुजरात सरकार ने इस व्यवस्था पर तत्काल प्रभाव से अमल का ऐलान कर दिया है। तो दोस्तों ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर आपको इस तरीके की सूचनाएं अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें, जिससे मैं आप लोगों को और अधिक इसी तरीके की वीडियो बना सकूं। बहुत बहुत धन्यवाद।